आदरणीय बड़े पंडित जी साहब, ब्रह्मचारी रविंद्र जी साहब हम सबके बीच से चले गए हैं। मेरा उनसे पिछले लगभग 40 वर्ष से निरंतर मुझे उनका लाभ प्राप्त हुआ था और मैं क्या बताऊं उनके मेरे ऊपर कितने उपकार हैं। लेकिन आज मैं बहुत संक्षेप में उनकी कुछ विशेषताओं का स्मरण करना चाहता हूँ, वंदे तद्गुण लब्धये की भावना से। बड़े पंडित जी साहब की एक सबसे बड़ी विशेषता ये थी कि वे हर बात को आध्यात्मिक दृष्टि से देखते थे। कोई भी बात हो तुरंत उसका मतलब आध्यात्मिक निकाला करते थे, शास्त्र की हो चाहे व्यवहार की हो। कोई कहे कि मैं गाड़ी से आया हूँ तो वो कहते थे गाड़ी से आओ चाहे पैदल आओ चाहे हवाई जहाज से आओ, भावों से आया करो, भावों से आना लाभदायक है। ऐसे वे हर बात को आध्यात्मिक चश्मे से देखा करते थे। उनके जाने से वो आध्यात्मिक चश्मा ही चला गया है। एक दिन किसी ने कहा कि मंदिर खाली हाथ जाना भी नहीं चाहिए और खाली हाथ आना भी नहीं चाहिए, तो उन्होंने कहा कि बिल्कुल ठीक कहते हो, पर इसका सही अर्थ है भावनाएं लेकर जाना चाहिए और प्रेरणा लेकर आना चाहिए। इसी तरह कोई भी बात हो तो वे उसका आध्यात्मिक अर्थ किया करते थे। यदि मैं उन्हें समयसार की 49वीं गाथा के आधार पर ये बताऊं कि आत्मा अरस है, तो वे तुरंत कहते थे कि नहीं, अरस तो पुद्गल की अपेक्षा से कहा है, आत्मा तो परम सरस है। इस तरह पहली विशेषता बड़े पंडित जी साहब की ये थी कि वे हर चीज़ को आध्यात्मिक दृष्टि से देखा करते थे। मैं इस विशेषता को बहुत विस्तार से बता सकता हूँ, लेकिन अभी संक्षेप में ही कह रहा हूँ कि उनकी सबसे बड़ी विशेषता ये थी कि हर वाक्य को आध्यात्मिक दृष्टि से समझना समझाना।
पूजनीय पंडित जी साहब की दूसरी सबसे बड़ी विशेषता ये थी कि वे वात्सल्य बहुत अधिक रखते थे। प्रत्येक साधर्मी से इतना वात्सल्य रखते थे कि उसकी जरा सी भी उपेक्षा होते नहीं देखते थे। कैसे भी करके उसकी सेवा होनी चाहिए, अच्छे से होनी चाहिए, ये विकल्प उन्हें बहुत सताता था। कई दफ़े वे खुद बहुत दुखी हो जाते थे, परेशान हो जाते थे कि आज कोई साधर्मी हमारे नगर में आया है और लोग उसका ध्यान नहीं रख रहे हैं। वे जोर से डांट तक देते थे, उनको क्रोध आ जाता था, वे इतने दुखी हो जाते थे, अपने अपने को दुखी संतप्त कर लेते थे। कहते थे, भैया इन्हें अपने घर ले जाओ, अच्छे से भोजन कराओ, इनका ध्यान रखो, तुम लोग कैसे हो। ऐसे उनको साधर्मी वात्सल्य उनके हृदय में कूट कूट कर भरा हुआ था। पंडित जी साहब की तीसरी विशेषता थी अनुशासन। वे अनुशासन को बहुत पसंद करते थे। वे कहते थे, ऐसे अनुशासन जीवन का सबसे पहला पाठ है अनुशासन। सभा में बैठो, तरीके से बैठो, समय से आओ और एड़े टेढ़े मत बैठो, किताब को, शास्त्र को मर्यादा के साथ रखो। ऐसी अनुशासन प्रियता अत्यंत अनुकरणीय। सभा में कोई शोर नहीं होना चाहिए। इस तरह की अनुशासन प्रियता पंडित जी साहब की अनोखी विशेषता है। पूजनीय पंडित जी साहब की चौथी विशेषता थी सादगी, शुद्धता, या मैं कहूँ अहिंसा प्रियता। आदरणीय पंडित जी साहब बहुत अहिंसा प्रिय थे, उनको थोड़ी सी भी हिंसा पसंद नहीं थी। वे बहुत अल्पारंभ परिग्रही थे और कोई भी काम करने में इस बात का पूरा विवेक रखते थे कि कम से कम आरंभ हो, कम से कम हिंसा हो। वे सबको भी यही प्रेरणा देते थे, बिजली व्यर्थ नहीं जलानी चाहिए, पानी व्यर्थ नहीं फैलाना चाहिए। वे यहाँ तक कहते थे कि जो व्यक्ति व्यर्थ बिजली जलाता है, पानी फैलाता है, प्रदूषण फैलाता है, वो राष्ट्रद्रोह करता है। इस तरह वो इसके प्रति भी अत्यंत सजग थे और इसीलिए चलते फिरते उठते उनका बहुत विवेकपूर्ण संयमित जीवन था। वे इस बात की बहुत अधिक सावधानी रखते थे कि हमारे निमित्त से एक सूक्ष्म जीव को भी की भी विराधना नहीं होनी चाहिए। तो इस तरह पंडित जी साहब की और भी अनेक विशेषताएं हैं, जैसे कि वे एक बहुत अच्छे कवि थे। उनकी कविताएं तत्वज्ञान से भरपूर गली गली में गाई गुनगुनाई जाती है। पूज्य पंडित जी साहब बड़े ही वैरागी प्रकृति के थे। वैराग्यमय बातें, वैराग्यमय रचनाएं उनकी अमर रहेंगी। वे भले हमारे बीच से चले गए, लेकिन उनकी रचनाएं जब तक सूरज चांद रहेगा तब तक रहेंगी। बड़े पंडित जी साहब एक अच्छे सूक्ति निर्माता भी थे। उनके एक एक सूत्र आपको जगह जगह मंदिर पर स्टिकर के रूप में लगे हुए मिल जाएंगे। उनके एक एक वाक्य ने क्रांति कर रखी है। संस्कार बिना सुविधाएं पतन का कारण हैं। इस एक ही वाक्य ने लाखों लोगों का जीवन बदल दिया। इसी प्रकार वे बहुत सारी सूक्तियां बनाया करते थे। बच्चों से भी बहुत वात्सल्य रखते थे, उनके लिए कहानियां बनाते थे। वे एक अच्छे कहानीकार भी थे। छोटी-छोटी कहानियां उन्होंने बनाई। पंडित जी साहब के बारे में क्या बताया जाए, बहुत ही सरल व्यक्तित्व के धनी। स्यादवाद उनका बहुत प्रिय विषय था। वे कहते थे कि जिनवाणी को हमेशा स्यादवाद से समझना चाहिए। किसी भी चीज़ का एक पक्ष ही सामने रखना वक्ता की कमी है। वक्ताओं को भी ध्यान में रखना चाहिए और श्रोताओं को भी ध्यान में रखना चाहिए। इस तरह वे बहुत अच्छे साधक भी थे। जब देखो तब साधना किया करते थे। मैंने अनेक बार उनको सामायिक करते देखा है। वे कितना डूब कर सामायिक करते थे। ऐसी और भी अनेक विशेषताएं हैं। पूज्य पंडित जी साहब जहाँ भी गए हैं उस उत्तम गति में देवशास्त्र गुरु की इस आराधना को आगे बढ़ाते हुए वे शीघ्र ही परम गति को, मुक्ति को प्राप्त हो, ऐसी मेरी मंगल कामना है। मैं उनको आज विनम्र अपनी विनयांजलि और श्रद्धांजलि समर्पित करता हूँ।